नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। ये डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि सात मिनट तक बोला जाएगा। जनसत्ता से लिया गया है, दस सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन भी ऑन कर दें ताकि आपको डेली नए नए शब्दों की डिक्टेशन की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। स्टार्ट। सरकार इन्फ्लुएंजा और कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सतर्क हो गई है। प्रधानमंत्री ने इसके लिए उच्च स्तरीय बैठक बुलाई और संबंधित महकमों को इस मामले में मुस्तैदी बरतने को कहा है। जांच बढ़ाने और कोरोना बहुरूपों पर नज़र रखने की हिदायत दी है। अच्छी बात है कि सरकार ने समय रहते इस मामले में चौकसी बरतनी शुरू कर दी है। हालांकि भारत में अभी कोरोना संक्रमण की दर दूसरे देशों की तुलना में काफ़ी कम है। हर दिन आठ से नौ सौ के बीच मामले दर्ज हो रहे हैं, मगर यह इस बात का स्पष्ट संकेत है कि कोरोना का प्रकोप अभी ख़त्म नहीं हुआ है और जरा सी लापरवाही भी खतरनाक रूप ले सकती है। फिलहाल इसलिए भी कम मामले दर्ज हो रहे हैं कि कोरोना की लहर थम जाने के बाद अस्पतालों में जांच वगैरह में शिथिलता आ गई थी। जब इन्फ्लुएंजा का प्रकोप बढ़ना शुरू हुआ और जांचें होने लगी, तब कोरोना के भी मामले सामने आने लगे। हालांकि अभी इसके खतरनाक रूप लेने के प्रमाण सामने नहीं आए हैं, मगर स्वास्थ्य विभाग के लिए इस आधार पर किसी भी तरह की लापरवाही बरतने की छूट नहीं मिल सकती। भारत ने कोरोना की खतरनाक लहर के वक्त भी उस पर काबू पाने में सफलता हासिल की थी, जबकि तब कोरोना के टीके सभी के लिए उपलब्ध नहीं थे।
देश एक त्रासद अनुभव से गुजर चुका है। अब इस पर काबू पाने के उपाय मौजूद हैं, दवाएं उपलब्ध हैं। ऐसे में कोरोना से निपटने में किस तरह की अड़चन नज़र नहीं आती, मगर समस्या लोगों की आदतों में आए बदलाव की ज़रूर है। कोरोना की लहर थमने के साथ ही लोग कोरोनोचित व्यवहार छोड़कर फिर से पुराने ढर्रे पर लौट आए हैं। हाथ धोना, नाक मुंह न ढकना, भीड़ भाड़ वाले और सार्वजनिक स्थानों पर लापरवाही बरतना आदि आदतें फिर अपना ली गई हैं। इसके चलते कोरोना और इन्फ्लुएंजा के तेजी से फैलने की आशंका बनी हुई है। हालांकि प्रधानमंत्री ने लोगों से अपील की है कि वे कोरोना से बचाव संबंधी उपायों पर अमल करें, मगर इस दिशा में लोग कितने सतर्क होंगे कहना मुश्किल है। पहले नाक मुंह न ढकने पर जुर्माने का प्रावधान था, फिर भी लोग खुले मुंह घूमने से बाज नहीं आते थे। अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि लोग किस कदर अपनी सुरक्षा के लिए ज़रूरी उपायों के पालन में भी लापरवाही बरतते हैं। ऐसे में स्वाभाविक ही स्वास्थ्य कर्मियों और दूसरे संबंधित महकमों पर जिम्मेदारी आ जाती है कि वे लोगों को संक्रमण से बचाव के लिए जागरूक बनाएं। जिन समस्याओं पर सामान्य नागरिक बोध और निजी जागरूकता से काबू पाया जा सकता है, उनके लिए भी कड़े कानून लागू करने पड़े तो उसे जागरूक और जिम्मेदार समाज की निशानी नहीं कहा जा सकता। इसलिए सरकारी महकमों की सतर्कता के साथ साथ आम लोगों से भी अपेक्षा की जाती है कि वे इस बीमारी से पार पाने में निजी तौर पर सहयोग करें।
संक्रामक बीमारियों से बचाव का सबसे कारगर तरीका यही माना जाता है कि लोग खुद अपनी सुरक्षा करें। हालांकि देश की बहुसंख्य आबादी को कोरोना टीके की दोनों जरूरी खुराक दी जा चुकी है। बुजुर्ग और कमजोर प्रतिरोधक क्षमता वाले बहुत सारे लोगों ने एहतियाती खुराक भी ले ली है। इस तरह कोरोना का प्रभाव लोगों पर पहले की तरह खतरनाक रूप में न होने की उम्मीद की जाती है, मगर इस आधार पर लापरवाही बरतने की छूट नहीं मिल जाती। स्टॉप। दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही ये डिक्टेशन और इसका पीडीएफ व्हाट्सएप ग्रुप पर भी शेयर किया जाता है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर डिक्टेशन अच्छा लगे, पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.